Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बच बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम आप लोगों को गांव की सैर कराते हैं। हम जा रहे हैं मायके, इसीलिए हमारी वीडियो नहीं आ पा रही हैं। हम अपने मम्मी के घर जा रहे हैं। गांव का नज़ारा ही कुछ बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ में शेयर करूं। छोटी सी क्लिप है, आप लोग ज़रूर देखना। और उसके बाद हम जाएंगे सीतापुर में लगता है biswan में टक्करी शाह बाबा का मेला, बहुत ही बड़ा फेमस मेला है। आप लोग नहीं गए होंगे तो जा सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत अच्छे अच्छे आइटम मिलते हैं ख़रीदने को, बहुत सस्ते दामों में, और बहुत अच्छा लगता है वहाँ पे जा कर के। तो चलिए फिर हम लोग पहुँच चुके हैं मेला में, और मैंने थोड़ा सा ही क्लिप बनाया है, बहुत ज़्यादा नहीं बनाया है। और यहाँ पे जैसे कि देवा मेला लगता है हमारे लखनऊ में, वैसे ही ये सीतापुर में टकरी शाह बाबा का मेला लगता है। बहुत ही अच्छा लगता है वहाँ पे। तो सभी लोग जा रहे थे, मम्मी मेरी भी गई हैं। तो ये है टकरी शाह बाबा की मज़ार। तो हम लोग गए थे घूमने, तो हमने सोचा आप लोगों के साथ में शेयर करें, और इसीलिए हमारी कोई वीडियो नहीं आ पा रही है। और ये हमारी है छोटी सी भतीजी, और इसके साथ में ये हमारी मम्मी जी हैं। और हम लोग घूम रहे थे तो हमने सोचा छोटा सा बना लेते हैं और आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे सामान मिलते हैं। और ये है इसका मेन गेट, यहीं से सब लोग प्रवेश करते हैं। तो हम बहुत दिनों बाद गए हैं, शादी के पहले गए थे हम, उसके बाद में अब जाके चौदह साल बाद हम इस जगह पे जा पाए हैं। तो देख सकते हैं बहुत अच्छा लगता है। कोई भी चाहे अपने धर्म का मंदिर हो या फिर इन लोगों का हो, लेकिन यहाँ पे जा कर के मन अलग ही सुकून मिलता है। कोई भी धार्मिक स्थल हो तो ये बहुत ही पुराना ऐतिहासिक है। यहाँ पे सब लोग जाते हैं, घूमते हैं और सामान की ख़रीदारी भी करते हैं। यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है। और ये इस मेले में आपको हर माल पाँच रुपये से लगा करके आप जितना भी चाहें उतना ले सकते हैं। तो जब मायके पहुँचो तो यही होता है, सारी टेंशन ख़त्म हो करके, और हम लोग एंजॉय खूब एंजॉय किए, घूमे, मस्ती किए। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं मेले में क्या-क्या सामान मिलता है। बहुत ज़्यादा नहीं, और हम लोगों ने वहाँ से बहुत सारी ख़रीदारी भी की थी और ले कर के आए हैं। और हम इसके बाद में जब घर पहुँचेंगे तो आप लोगों के साथ में शेयर करेंगे अपनी पुरानी वीडियो टिप्स, जो हम टिप्स शेयर करते हैं। और आप लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को वॉच किया करें। हम इसी तरह से आप लोगों के साथ में अच्छी अच्छी टिप्स लाते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों आप लोग नहीं वॉच करते हैं। और जब वीडियो चलती नहीं है तो मन भी दुखी होने लगता है। तो ये सभी लोग यहाँ पे जाते हैं। मैं बहुत दिनों बाद, मैंने बताया ना कि शादी के पहले गए थे, हम जाते थे, हमारे यहाँ से पास में पड़ता है, वहाँ से हम जाते थे। लेकिन अब ऐसा कुछ रोल हो गया जो यहाँ से निकल ही नहीं पाते हैं, ना जा पाते हैं कहीं भी। तो बहुत दिनों बाद मौका मिला था, मैं किसी को नहीं ले गई थी, अकेले ही गई थी।
तो उसके साथ में हम फिर अकेले ही मम्मी और भतीजियाँ सब गई थी घूमने के लिए। तो बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, छोटा सा है। आप लोग ज़रूर एक बार जा कर के देखेंगे तो आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा। और छोटा सा वीडियो है, बार बार मैं यही कहती हूँ, तो प्लीज़ आप लोग वॉच ज़रूर किया करें मेरा वीडियो और मुझे भी सपोर्ट करें ताकि मैं भी आगे इसी तरह की वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करती रहूँ। और मुझे भी देखिए कितने सुंदर सुंदर फ्लावर हैं, ये हमें वहाँ बीस बीस रुपए में मिल रहे थे और बहुत सुंदर थे। लेकिन मैं वहाँ से लाती कैसे, अकेले गई थी इसीलिए नहीं लाई है। देखने में बहुत सुंदर लगता है, यहाँ पे बहुत ही सस्ता सामान मिलता है। और इसके बाद में फिर हम वापस निकल लिए थे और आने के बाद में हम थोड़ा सा क्लिप आगे भी शायद है, इसीलिए मैं ज़्यादा नहीं कुछ बना पाई हूँ, बस छोटा सा क्लिप बनाई हूँ। लेकिन गांव का जो होता है ना सुकून भरा पल, और मायके की तो बात ही अलग होती है, हर किसी को पता है। मायके में जब पहुँचो तो सारी टेंशन ही ख़त्म हो जाती है, ना कोई काम ना कुछ, और बस घूमते रहो। यही है हमारा छोटा सा वीडियो।